दीन तब लाज को बचाई, ऐसा है नाम तेरा, कोई वेद शास्त्र गाई। नादान के समय पर दिल को सबर दिलावे, ऐसा है नाम
क्या बात।
ऐसा है नाम तेरा। गीता का थोड़ा एक मिनट देरी हो गई, लेकिन संत सानिध्य भी, आ, संतों का सानिध्य भी एक बहुत बड़ी साधना और भक्ति है। भगवान गीता में दसवें श्लोक में एक श्लोक है भगवान का, जिसको कहते हैं कि योगी युज्जितम, योगी युज्जित सतत मात्मानं रहसि स्थिता एकाकी यच्चित्तात्मा निराशीर परिग्रहा। अब जितने भी संतों के लक्षण परमात्मा ने बताया कि वस्त्रों से परमात्मा की प्रसन्नता नहीं हो सकती है, कि परमात्मा प्रसन्न करने के लिए आपके सद्गुणों के संग्रह रूपी संपत्ति ही सबसे जगत की सबसे बड़ी साधना है। अगर आपको समझ में आता है कि सद्गुणों का संग्रह ही, इससे बड़ा इस जगत में कोई साधना नहीं है। परमात्मा ने कोई भी मंत्र, यंत्र, जप, तप, ध्यान, उपासना नहीं बताया। अगर साधु है, सन्यासी है, महात्मा है, तो उसके जीवन में कोई ना कोई सद्गुण हो। अब सुगंध जहाँ होता है, सुगंध ग्रहण करने की सभी की इच्छा होती है, ऐसे ही सद्गुण जिसके पास है, परमात्मा उसके निकट है, ये सत्य है। कहते हैं कि चंद्र वहां चंद्रिका, शिव वहां अंबिका, अंबिका वहां शिव, और संत यहाँ विवेकता। संत एकनाथ अपने ज्ञानेश्वर महाराज ने एक दोहा लिखा है, वो कहते हैं कि जहां अंबा हुआ अंबिका, चंद्र तेते चंद्रिका, शंभु तेते अंबिका, संत तेते विवेका, यही जान। तो संतों के परमात्मा ने लक्षण बताए। तो लक्षण क्या है? जिसके पास अद्वैत रूपी विवेक की जागृति हो जाए।
अब कभी उसका अवसान समाप्ति किसी भी जगह पे नहीं है। विवेक जिसके अंतर्मन में हम लोग देखते कि जिसके भावों में, विचारों में सद्गुणों की, सद्गुणों की संपत्ति ही प्राप्त करना ये परमात्मा का प्राप्ति का लक्षण है। अब सद्गुण जितने अभी तक रोज हम लोग चर्चा करते हैं, अब सद्गुण भगवान ने कहा कहा कि एकाकी, अब एकाकी का मतलब अकेला। अकेला का मतलब कोई पहाड़ों में जाने के लिए परमात्मा ने नहीं कहा। भले एकांत में लोकांत और लोकांत में एकांत प्राप्त करना, भले ही दुनिया में है, लेकिन दुनिया में रहते हुए भी अपनी साधना में तत्पर रहना ये एकाकी है। अब एकाकी का मतलब अगर उसको थोड़ा सा विस्तार से मैं बात करूं तो ये एक विद्यार्थी जीवन में है तो एकाकी रहकर अध्ययन करेगा तो वह सर्वश्रेष्ठ बन सकता है। साधु है तो एकाकी अकेले में रहते हुए परमात्मा का चिंतन करता रहेगा तो एकाकी है, भले लोक में है लेकिन अपने चिंतन में चित्त उसका निरंतर ब्रह्मा बना हुआ रहता है, उसका चक्र वही बना रहता है। भगवान कहते सतत मात्मा मानम रहस्य स्थिता, अपने सभी सतत आत्मस्थिति में रहने के रहस्य स्थिता, उसमें उसकी स्थिति निरंतर मनोगत भावों के साथ परमात्मा के चरणों में बनी रहे, उसका चिंतन वहां बना ही रहे। उसके लिए ना कोई माला की जरूरत है, ना कोई मंदिर की जरूरत है, ना किसी प्रकार की कोई मंत्र की जरूरत है। उसका चित्त के उसके स्वरूप का ध्यान में ही अपने आप को समाहित करते हुए रहना। अब आपके अंतर्मन में जो भरा होगा, जिसके छल कपट झूठ होगा, तो कभी भी वह छल कपट झूठ ही करेगा। कोई सत्य है तो सत्य ही देगा। आखिरी में मनुष्य के चित्त में आपके अंतर्मन में भरा क्या है, तो संतों का भी चित्त ऐसा ही माना गया। संत कैसे होते हैं कि जो उस वृक्ष के स्वयं न खादंती फलानि वृक्षम परोपकाराय सताम विभूतिया। अब भाई राग, द्वेष, काम, क्रोध, मद, मत्सर, दंभ, अहंकार ये आपके अंतर्मन में भरा है तो उसको जैसा ही छड़ा जाए तो बाहर आएगा।
अब लाइट में बटन दबाते ही बल्ब जलने लगता है, इसी तरह से आपके अंदर में जैसा ही वो जो बटन दबा दो वो जलने लगता है। क्रोध का बटन है, लोभ का बटन है, धूर्त का बटन है, काम का है, छल कपट का है, निंदा का है। आप जिस अवस्था में जिस परिस्थिति में रहते हो, जो बटन दबा दो उसका प्रकाश आने लगता है। और संत महात्मा में जैसे ही वहां बैठे रहे तो उसके अपने आप ही परमात्मा का स्वरूप दिखने लगता है। तो यही मनुष्य के जीवन में रहस्य स्थिता। भगवान का क्या क्या सततम सतत मात्ममानम मात्मानम। अगर उसमें भगवान एकाकी ये तो चित्तात्मा निराशीर परिग्रह। क्या कहते हैं? परिग्रह। परिग्रह मतलब बहुत ज्यादा अंतरंग में अन्यत्र को भरने का प्रयत्न नहीं करता है। आपके चित्त में बाह्य जगत का परिग्रह और अंतरंग का परिग्रह, जिसने अपने आप को अंदर से, जैसे बांसुरी की बात हम लोग कई बार वेणु गीत में वर्णन आता है, गोपियां जब बात करते हुए उन्होंने कहा कि भाई वह जब बजाता है तब बजती हूं, तब जाकर उसके निकट हूं। तो अंतर मन में काम, क्रोध, लोभ, मद, मत्सर, दंभ, अहंकार, परिवार, समाज, मान, अपमान, सम्मान, प्राप्ति, वियोग, इनका सभी का त्याग करके खाली करके बैठे हुए चित्त, चित्त में ईश्वर का चिंतन करना ये परिग्रह है। अब कई लोग बाह्य जगत का परिग्रह मानते, धन, दौलत, पद, पैसा, प्रतिष्ठा, सभी जगहों को प्राप्त करने के लिए जितना भी हम लोग अपने अंतर्मन में चलते हैं वो परिग्रह एक बाह्य जगत का परिग्रह और एक अंतर्मन का परिग्रह। अब अंतर्मन में जितना भी आपने परिग्रह रखा है, क्या उस परिग्रह की जरूरत है? फालतू की बातों में आप लोग अब कोई करे कोई भुगते कोई, ऐसा क्यों किया, ऐसा काय के लिए किया, क्यों करना चाहिए, कैसे करना चाहिए, अरे भाई ये कोई बातें हैं? आपने ऐसा किया इसके कारण वैसा हो गया, इन बातों पे उलझने के बजाय आपके अंतर्मन में जितने चित्त में फालतू की बातों में आप जितना उलझते हो, परमात्मा ने कहा कि अपने उस विचारों का त्याग, यही परिग्रह। अब परिग्रह किसका करना चाहिए? सत्य का, सत्संग का, साधना का, आप ईश्वर के चिंतन का, भगवत भक्ति का, सब जहां जितने भी हो सकते ये परिग्रह आपके जीवन में उस परमात्मा का जनार्दन के दर्शन करा जा करा देते हैं। और संसार का परिग्रह आप राग द्वेष जितने भी हम लोग पे वह अपमान भी दिलाता है, सम्मान भी दिलाता है, अपमान भी कराता है, प्राप्ति भी कराता है, वियोग भी कराता है, पाप भी बढ़ाता है, आपके जीवन में पतन भी कराता है, पश्चाताप भी कराता है। इतने सारे के सारे जितने हमने अपने जीवन में परिग्रह प्राप्त किए हैं, जितने परिग्रह में आप चल रहे हो, जितना अपने मस्तिष्क में, कई लोग मैं देखता हूं अंतर्मन में, उससे बात नहीं हो रही तो दुखी हो रहे, वहां मिल नहीं रहा तो दुखी हो रहे। अरे भाई, क्या उस सभी चीजों में जरूरत है? उन सभी अवस्था में अपने जीवन में जितना भी सांसारिक परिग्रह आपने जो पाल रखा है, क्या उन सभी को परिग्रह का आपको पालने की जरूरत है? तो इन सभी चीजों में परमा एकाकी यह चित्तात्मा निराशिर परिग्रह, आपके जीवन में जितना भी हो सकता है उतना अपने आप में ही परिग्रह मुक्त जीवन। इसलिए जैन समाज में भी हम लोग देखते हैं कभी कभी वो परिग्रह बता, अपरिग्रह बताया, निराशिर परिग्रह, कभी भी प्राप्ति वियोग मिले न मिले, आए न जाए, बात हो न हो, चर्चा हो न हो, लेकिन उन सभी चीजों में उस परमात्मा का चिंतन में उन सभी अपने आप में ही प्रतिष्ठित रहना, यही परमात्मा का परिग्रह बताया गया। और भगवान कृष्ण अर्जुन से यही कहा कि अर्जुन, जितना हो सके उतना अपने जीवन में अपरिग्रह परिग्रह करने का प्रयत्न करे, निराश्रय परिग्रह, यही अपने जीवन का बहुत बड़ा सिद्धांत और सत्यता, साधना का एक प्रतिरूप।